स्वागत है एक और नई वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में जिसका नाम है दोस्तों शुभ लोन। इस एप्लीकेशन के अंदर आप सभी को दो प्रकार के जो कि loan मिल जाते हैं। पहला आपको यहाँ पे छोटा loan जो कि मिनिमम तीन हज़ार से लेकर के मैक्सिमम आप सभी को यहाँ पे दस हज़ार तक का loan मिल जाता है। और दूसरा यहाँ पर personal loan जो कि पंद्रह हज़ार से लेकर के दो लाख तक का loan मिल जाता है। तो दो प्रकार का loan यहाँ पे आप सभी ले सकते हैं। छोटा loan and personal loan application काफ़ी अच्छा है, तो इसके अंदर आप सभी कैसे अप्लाई करेंगे दोस्तों मैं आज आप सभी को बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ यहाँ पे लेकर दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आप लोग भी लेना चाहते हैं इस एप्लीकेशन से तो कैसे इसके अंदर आप सभी अप्लाई करेंगे वो सारा तरीका बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर जो कि छोटा loan लेकर के मैं आप सभी को दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों अगर आप लोग भी लेना चाहते हैं तो इस वीडियो में शुरू से एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम वीडियो को शुरू करते हैं और आप सभी को बताते हैं कि किस प्रकार से आप सभी जो कि loan के लिए अप्लाई करेंगे। सो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो दोस्तों आप सभी को सबसे पहले प्ले स्टोर के अंदर आना है। आने के बाद आप सभी सर्च करेंगे my shubh life लिख करके सर्च करेंगे। My shubh life लिख करके सर्च करेंगे तो आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। तो इसी को आप सभी को इंस्टॉल करना है। मेरा यहाँ पे इंस्टॉल किया हुआ है, आप सभी यहाँ से इसको इंस्टॉल कर लेंगे। करने के बाद चलिए मैं इसको ओपन करता हूँ। तो ओपन करने के बाद सबसे पहले आप सभी यहाँ पे लैंग्वेज जो कि सिलेक्ट कर लेंगे कि आप किस लैंग्वेज में इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो मैं इंग्लिश वाले में ही इस्तेमाल करना चाहता हूँ। तो चलिए यहाँ नीचे कंटिन्यू है, इस वाले पे क्लिक करेंगे। और करने के बाद आप सभी को पता है कि हर एक एप्लीकेशन के अंदर आप सभी को कुछ ना कुछ अलाउ परमिशन जो कि देना होता है। तो चलिए मैं यहाँ पे इस टर्म एंड कंडीशन वाले में टिक करता हूँ। तो चलिए मैं यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन वाले में चेक मार्क करता हूँ, एक्सेप्ट वाले पे क्लिक करता हूँ। करने के बाद जो है गाइस अब आप सभी को यहाँ पे क्या करना होगा, देख सकते हैं कि कुछ loan का प्रकार यहाँ पे दिया गया है। तो अब आप सभी को यहाँ पे क्या करना होगा, नीचे साइनिंग इन विथ गूगल लिखा हुआ है, इस वाले पे आप सभी को क्लिक करना है और एक ईमेल आईडी से यहाँ पे आप सभी को वेरीफाई कर लेना है। सो चलिए मैं यहाँ पे एक ईमेल आईडी जो कि सिलेक्ट कर लेता हूँ। और करने के बाद जो है गाइस अब आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार से आएगा। तो इन सभी परमिशन को अलाउ कर देंगे। उसके बाद आप सभी को यहाँ पे मोबाइल नंबर का ऑप्शन आ जाएगा। अगर आप सभी ट्रू कॉलर चलाते हैं तो उसका नंबर ऊपर में आपको देखने को मिल जाएगा। तो अगर वही नंबर से वेरीफाई करना चाहते हैं तो यहाँ ग्रीन कलर का कंटिन्यू लिखा हुआ है, इस वाले पे चेक मार्क करेंगे। अगर दूसरा नंबर से कोई साइन अप करना चाहते हैं तो नीचे यहाँ देख सकते हैं लिखा हुआ है यूज अनदर मोबाइल नंबर, इस वाले पे आप सभी क्लिक करेंगे। और करने के बाद जो है गाइस यहाँ पे अब आप सभी क्या करेंगे, यहाँ पे आप फुल नेम डालेंगे, जो पैन कार्ड के ऊपर है वही नाम डालेंगे। नीचे यहाँ पे मेरा मोबाइल नंबर, दूसरा नंबर जो मेरे मोबाइल के अंदर है ऑटोमेटिकली ले लिया गया है। उसके बाद यहाँ नीचे कंटिन्यू लिखा हुआ है, इस वाले पे आप सभी क्लिक करेंगे। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर दिया हूँ, मेरे मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। सो चलिए मेरा ओटीपी यहाँ पे आ गया है, हम एंटर कर लेते हैं।
तो मैं यहाँ पे ओटीपी डाल दिया हूँ, उसके बाद यहाँ पे ऑटोमेटिक जो कि वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस जो कि देखने को मिलेगा। यहाँ पे कई ऑप्शन आप सभी को देखने को मिलेगा। सो गाइस, तो आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं कि लिखा हुआ है क्विक loan, यानी यहाँ देखिए छोटा loan लिखा हुआ है। तो हम यहाँ पे छोटा loan ही लेंगे। अगर आप सभी बड़ा loan लेना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं। यहाँ पे देखिए कि सबसे पहले मैं यहाँ पे देखिए कि personal loan है, उसके बाद यहाँ छोटा loan लिखा हुआ है, हम छोटा loan लेंगे। अगर आप सभी बड़ा loan लेना चाहते हैं तो यहाँ पर्सनल वाले में क्लिक करेंगे। तो हम छोटा loan ही लेंगे, तो यहाँ अप्लाई वाले पे क्लिक करेंगे। और करने के बाद जो है गाइस, अब देखिए कुछ इस प्रकार से इंटरफेस ओपन होगा। सो गाइस, तो उसके बाद आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। तो अब यहाँ पे सबसे पहले आपको पैन नंबर यहाँ एंटर करना है इस बॉक्स में, और डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पे सही डेट ऑफ बर्थ जो कि फिल करेंगे। और यहाँ पे नीचे आपको एरिया का पिन कोड फिल करना है। उसके नीचे यहाँ पे आपको एम्प्लॉयमेंट टाइप में सिलेक्ट करना है कि आप कहीं पे जॉब करते हैं या फिर आपका खुद का कोई बिजनेस है। अगर आप कहीं पे जॉब करते हैं तो यहाँ सैलरी वाले में क्लिक करेंगे। अगर खुद का कोई बिजनेस है तो यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयड है, इस वाले में आप सभी क्लिक करेंगे। और करने के बाद आपको नेट मंथली इनकम क्या है वो यहाँ पे आप फिल करेंगे। टोटल वर्क एक्सपीरियंस क्या है यहाँ आप फिल कर लेंगे। उसके बाद कंपनी नेम आपको नीचे यहाँ पे फिल करना है और इसके बाद नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन है, इस वाले पे आप सभी जो कि क्लिक कर लेंगे। उसके बाद आप सभी को यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा। पहला यहाँ पे आपको personal loan का सैलरी और दूसरा यहाँ पे आपको छोटा loan लिखा हुआ है। तो अगर आप छोटा loan लेना चाहते हैं तीन हज़ार से दस हज़ार के अंदर तो इस वाले पे क्लिक करेंगे। अगर आप पंद्रह हज़ार से दो लाख रुपए तक का loan लेना चाहते हैं तो ऊपर वाले पे क्लिक करेंगे, पर्सनल वाले पे। तो हम यहाँ पे छोटा loan लेने वाले हैं तो नीचे देख सकते हैं छोटा loan विथ क्विक अप्रूव, इस वाले पे हम सभी क्लिक करेंगे। और करने के बाद जो है गाइज कुछ डिटेल्स यहाँ पे आप सभी को फिल करना है। तो सबसे पहला यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स, उसके बाद आपको केवाईसी, बैंक डिटेल्स, फिर loan डिटेल्स आप सभी को कंप्लीट करना है। सो चलिए यहाँ से मैं आप सभी को बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। तो पर्सनल वाले पे आप सभी क्लिक करेंगे। तो करने के बाद जो है गाइज अब आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको करेंट एड्रेस जो कि फिल करना है, house number, street name, locality, landmark, यहाँ पे मेरा पिन कोड शो हो जाता है। रेसिडेंस टाइप आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद बेसिक इन्फॉर्मेशन में आप यहाँ पे जेंडर है तो जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे, मेल या फिर फीमेल। उसके बाद नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन है, इस वाले पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही उस वाले पे क्लिक करेंगे तो अब आपको यहाँ पे सेकेंड स्टेप में यहाँ पे आप सभी को आधार बेस्ड केवाईसी करना होगा। यहाँ पे आधार से आपका जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी आएगा, उससे यहाँ पे आप सभी को आधार बेस्ड केवाईसी करना है, उसके लिए आप सभी को इस वाले पे क्लिक करेंगे और करने के बाद जो है गाइज आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार से आएगा। चलिए उसके बाद आप सभी को क्या करना है, यहाँ पे इंटर आधार नंबर लिखा हुआ है तो यहाँ पे आप सभी इंटर आधार नंबर डालेंगे। आधार केवाईसी वेरिफिकेशन यहाँ पे करना है तो यहाँ आधार नंबर डालेंगे और ये जो कैप्चा आप सभी को दिख रहा है इस कैप्चा को यहाँ पे फिल करेंगे। उसके बाद जनरेट ओटीपी वाले पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आप सभी को यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद वैलिडेट ओटीपी वाले पे क्लिक करेंगे। तो अब आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा दो डिटेल्स जो कि कंप्लीट हो गया है। पहला मेरा यहाँ पे बैंक पर्सनल डिटेल्स, उसके बाद यहाँ पे केवाईसी, दोनों में टिक लग चुका है। दो डिटेल्स यहाँ पे अभी मेरा बाकी है, जो कि पहला यहाँ पे बैंक डिटेल्स और दूसरा loan डिटेल्स, ये दोनों अभी यहाँ पे कंप्लीट करना है। तो चलिए हम बैंक डिटेल्स वाले पे क्लिक करेंगे और करने के बाद जो है गाइस अब आप सभी को क्या करना है, यहाँ पे आपको अपना अकाउंट होल्डर नेम डालना है, जो आपका नाम है वही नाम डालेंगे। और उसके बाद जिस बैंक में आप पैसा लेना चाहते हैं वो अकाउंट नंबर आपको यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद आईएफएससी कोड यहाँ डालेंगे और डालने के बाद यहाँ कंटिन्यू वाले पे आप सभी क्लिक करेंगे। उसके बाद आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार से पेज आएगा। तो यहाँ पे आपको loan रिक्वायरमेंट जो कि फिल करना है, तो यहाँ पे आपको कितना loan चाहिए, कितना का मतलब आवश्यकता है वो यहाँ पे आप फिल करेंगे। उसके बाद आपको कितने मंथ के लिए चाहिए वो यहाँ फिल करेंगे। उसका loan का पर्पस क्या है वो इसमें से सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ कंटिन्यू वाले पे क्लिक करेंगे। तो अब आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा चारों डिटेल्स यहाँ पे फिल हो गया है। चारों में यहाँ पे देख सकते हैं कि ग्रीन टिक लग चुका है। उसके बाद अब आप सभी को अप्लाई फॉर loan लिखा हुआ है, यहाँ पे आप सभी को क्लिक करना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं apply for loan, your loan application is complete. यहाँ पे आप सभी जो कि इनका रेटिंग दे सकते हैं, तो आपको जितना चाहे उतना मर्जी यहाँ पे आप रेटिंग दे देंगे। सो गाइस, तो अब आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा loan जो है यहाँ पे loan एप्लीकेशन प्रोग्रेस में है। यहाँ आप सभी पढ़ सकते हैं कि loan एप्लीकेशन मेरा जो है प्रोग्रेस में है। सो गाइस, तो मैं यहाँ पे कुछ देर पाँच मिनट जो कि वेट किया हूँ। तो अब देखिए मेरा यहाँ पे loan जो कि congratulation your loan has been approve हो गया है। यहाँ पे गिव कॉन्सेंट लिखा हुआ है, इस वाले पे क्लिक करेंगे और करने के बाद जो भी आपका loan डिटेल्स है वो सारा यहाँ पे आप सभी को दिख जाएगा। जैसे कि मेरा गाइस यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं तीन हज़ार जो कि सिलेक्ट किया था loan लेने के लिए, तो मुझे यहाँ पे तीन मंथ के लिए जो कि मिलेगा loan टेनर देख सकते हैं थ्री मंथ के लिए। और मेरा इंटरेस्ट जो लगाए जाएंगे वो यहाँ पे थ्री परसेंट पर मंथ के हिसाब से मेरा ईएमआई बनेगा गाइस। यहाँ पे देखिए कि एक हज़ार नब्बे रुपये का प्रोसेसिंग फीस यहाँ पे लगेंगे पाँच सौ रुपये और टोटल रीपेमेंट करना होगा गाइज आप सभी को तीन हज़ार दो सौ सत्तर रुपये। तो मैं यहाँ पे अगर आप सभी लेना चाहते हैं तो यहाँ एक्सेप्ट लोन ऑफर लिखा हुआ है, इस वाले पे आप सभी क्लिक करेंगे। अगर नहीं लेना चाहते हैं तो यहाँ नीचे I don't accept this loan offer लिखा हुआ है, इस वाले पे आप सभी क्लिक करेंगे।
तो दोस्तों मैं यहाँ पे अभी फिलहाल नहीं लूंगा क्योंकि मुझे कई एप्लीकेशन से loan चल रहा है, इस वजह से मैं यहाँ पे अभी फिलहाल नहीं लूंगा। तो इसके बाद आप सभी को क्या करना है, आप सभी को पता है कि कोई भी एप्लीकेशन में ई नाच जो कि अब सभी एप्लीकेशन में लमसम जो कि सभी को कंप्लीट करना होता है, तो ई नाच यहाँ पे आप कंप्लीट कर लेंगे, या तो नेट बैंकिंग से या फिर आपके पास डेबिट कार्ड है तो उससे भी आप सभी यहाँ पे कंप्लीट कर सकते हैं। उसके बाद कुछ ही समय बाद यहाँ पे जो कि आप सभी के अकाउंट में अमाउंट क्रेडिट कर दिया जाता है। तो दोस्तों मैं इस वीडियो के अंदर आप सभी को लेकर नहीं दिखा पाया हूँ, सारा स्टेप जो कि कंप्लीट हो गया है, सिर्फ नाच कंप्लीट करना है, उसके बाद अकाउंट में जो कि अमाउंट ट्रांसफर कर दिया जाएगा। सो दोस्तों तो नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बिल्कुल लाइव प्रूफ यहाँ से आगे का स्टेप जो कि बताऊंगा, क्योंकि अभी मुझे कई एप्लीकेशन से loan चल रहा है जिसकी वजह से मैं अभी फिलहाल यहाँ पे नहीं ले पाया हूँ। दोस्तों एप्लीकेशन काफी अच्छा है, आप सभी जरूर ट्राई कीजिएगा। सो आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को सारा कुछ समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट रह जाता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही।